नमस्कार, मैं हूँ dr vinay bajrangi. 11 अक्टूबर सन 2024 को पड़ रहा है नौवां नवरात्र। आइए इसका मनाते हैं जश्न। यह दिन देवी siddhidatri को समर्पित है, जो कि सभी आध्यात्मिक शक्तियों और उपलब्धियों की दाता है। इस दिन हम Maa Siddhidatri की पूजा करते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे की जाती है पूजा इस एपिसोड में। मैं बताऊंगा कि ज्योतिष शास्त्र से इनका क्या मतलब है, क्या लेना देना है इसमें, और पुराने समय की ऐसी कौन सी मान्यताएं हैं जो कि इस दिन यानी कि नौवें दिन नवरात्रों के दिन मनाई जाती थी। आइए इन सब की चर्चा करते हैं। सबसे पहले जानते हैं पूजा का समय। इस नौवें दिन navratri पर पूजा के लिए सबसे शुभ समय ब्रह्म मुहूर्त ही है, सुबह चार बज के पचास मिनट से छह बज के दो मिनट। यदि आप इस समय पूजा नहीं कर पाते तो अभिजीत मुहूर्त में पूजा कर लीजिएगा, दोपहर बारह बज के छह मिनट से बारह बज के अट्ठावन मिनट तक। Maa Siddhidatri का आवाहन जो है करना बहुत जरूरी है, क्योंकि यह सर्वोच्च देवी है जो अपने भक्तों को सभी प्रकार की सिद्धियां देती हैं। उनका नाम ही दर्शाता है कि उनके पास सारी सिद्धियां हैं और वो उसकी दात्री हैं, यानी कि आपको देती ही हैं। यानी कि यदि आप ईमानदारी के साथ पूजा करते हैं तो आपको निश्चित तौर से उनकी सारी की सारी सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। अरे, कमल के फूल पे बैठी हैं वो, चार हाथों में शंख है, गदा है, कमल है और चक्र धारण किए हुए हैं। उनकी आपने फोटोग्राफ देखी होगी। उनकी दिव्य उपस्थिति शांत है और शक्ति और कृपा का संयोजक का प्रतीक है, यानी कि शांत शक्ति और कृपा, ये सारी की सारी चीजें आपको प्राप्त होती हैं। आइए जानते हैं कि siddhidatri देवी का प्रतीक क्या है और उसका अनुष्ठान क्या है। Maa Siddhidatri आध्यात्मिक ऊर्जा और ज्ञानोदय का अंतिम स्रोत है। यदि हम उनकी पूजा करते हैं तो हम अज्ञानता से दूर हो जाते हैं, यानी कि वो हमको उससे मुक्ति दिलाती हैं। जो बच्चे आपके घर के अंदर पढ़ते वढ़ते कम हो, आज के दिन उनको पूजा में जरूर बिठाइएगा, उनकी सोच जो है वो पलट जाएगी और हाँ, आपको भी एक आध्यात्मिक समझ आएगी, एक स्पष्ट दिमाग हो जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि इनकी पूजा करने से आप अपनी क्षमता का पूर्ण तरीके से उपयोग कर सकते हैं। बैगनी रंग इन्हें बहुत पसंद है, पर्पल, ये आध्यात्मिकता का एक रंग होता है और ज्ञान का भी प्रतीक होता है। जब आप पूजा सुबह करें या जब भी करते हैं तो इस दिन यदि आपके पास बैगनी रंग के कपड़े हैं, पर्पल कलर के, तो जरूर पहनिए। और यदि आप बैगनी फूलों को भी इस पूजा के अंदर ला पाएं तो एक आध्यात्मिक कंपन उत्पन्न होगी, जो कि आपका कनेक्शन Maa Siddhidatri के साथ दिखाती है कि हो गया है। Maa Siddhidatri को तिल के बीज और खीर, खीर जानते हैं ना, दूध और चावल से जो बनी होती है वो, उसको अर्पित करना चाहिए। फ्रेश बनवा के रखिएगा, आपको निश्चित तौर से उसका लाभ मिलेगा। ऐसा क्यों, हम क्यों बनाते हैं खीर और क्यों हम तिल के बीज करते हैं? क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ये अर्पण की जो चीजें हैं वो समृद्धि लाती हैं और आध्यात्मिक सफलता का एक, एक परिसूचक हैं और आपको आशीर्वाद के रूप में सारी सिद्धियां प्राप्त होती हैं। उनके सम्मान में कपूर का दीपक यदि जलाते हैं आप तो वातावरण शुद्ध होता है और उनकी दिव्य उपस्थिति का आपको एहसास भी होना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो आ ही जाती है। तो कपूर इत्यादि का भी इंतजाम कर लीजिए। अब एस्ट्रोलॉजिकल रेलेवेंस, ज्योतिषी से क्या कनेक्शन है Maa Siddhidatri का? देखिए, नौवां दिन केतु के साथ जुड़ा हुआ है। ग्रह केतु जानते हैं ना, आध्यात्मिक मुक्ति, ज्ञान, वो भी गहन ज्ञान, उसको करता है रिप्रेजेंट। जब आप Maa Siddhidatri की पूजा करते हैं तो आपके हॉरोस्कोप के अंदर केतु जो हैं वो पॉजिटिव तरीके से जागृत हो जाते हैं और ये सारी की सारी ज्ञान की बातें आपके अंदर आने लगती हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आप ये समझ जाते हैं कि दुनिया की चिंताओं से कैसे दूर रहना है और आप अपने अंदर की शांति अपने ज्ञान के माध्यम से खोज लेते हैं। समझ गए? तो यदि आपको अपनी कुंडली के अंदर केतु को पॉजिटिव तरीके से जागृत करना है तो आपको Maa Siddhidatri की पूजा जरूर करनी चाहिए नौवें दिन। पूरे साल भी कर सकते हैं, लेकिन नौवें दिन करने का एक अपना विधान है, जरूर कीजिएगा। आइए मैं आपको बताता हूं कि क्या पौराणिक कनेक्शन है, एंशिएंट कनेक्शन क्या है। जो पौराणिक कनेक्शन है, आइए वो आपको बताता हूं मैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव ने Maa Siddhidatri से सिद्धियां प्राप्त की हैं, ठीक है। और जब अर्धनारीश्वर के रूप में वो परिवर्तित हुए थे, आधे पुरुष और आधी नारी, या आपने पूरी की पूरी कथाएं सुनी होंगी, मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा, वो देखिएगा। ये जो परिवर्तन है ये पुरुष और स्त्री की ऊर्जाओं को इकट्ठा करने के लिए उनकी एकताओं का है और स्वयं के अंदर एक पूर्ण संतुलन लाने का है, ये उसका प्रतीक है। ये कहानी हमें सिखाती है कि भक्ति और Maa Siddhidatri के आशीर्वाद से कोई भी आंतरिक कंफ्यूजन या आध्यात्मिक ज्ञान और जीवन के सभी अनसुलझे पहलू के अंदर संतुलन और सुलझन आ सकती है। तो आज के दिन अर्धनारीश्वर के पूजा का भी विधान होता है, उसकी भी आप जो है चित्र अपने पूजा के अंदर लगा सकते हैं और उनकी पूजा आप कर सकते हैं। Maa Siddhidatri का जो महत्व है वो मैंने आपको काफी बताया, लेकिन फिर भी आपको बताना ये चाहता हूं कि सभी आध्यात्मिक शक्तियों की अंतिम दाता है ये, यानी कि यदि आपने इनको खुश कर लिया तो सारी की सारी आध्यात्मिक शक्तियां आपको प्राप्त होनी शुरू हो जाएंगी। Maa Siddhidatri हमें अज्ञानता से मुक्ति दिलाती हैं और हमें ज्ञान, आध्यात्मिक समझ और एक स्पष्ट दिमाग देती हैं ताकि हम अपनी पूरी क्षमताओं का उपयोग कर सकें। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि घर में जो बच्चे हों, पढ़ते ना हों, ज्यादा चंचल हों, तो आज उनको बिठाने का विधान भी होता है पूजा के अंदर। और यदि आपको भी लगता है कि आप अपने ज्ञान को सही प्रकार से उसकी अभिव्यक्ति नहीं कर सकते हैं, तो इस दिन आप पूजा करके ये बात मां से मांग लीजिएगा। एक आध्यात्मिक अंतर्दृष्टि आपको मिलनी आरंभ हो जाएगी और आपकी मानसिक स्पष्टता जो है वो बढ़ जाएगी, उसका पोषण होना शुरू हो जाएगा, वो अपने उच्चतम लेवल पे पहुंच जाएगी। अरे मां आपको जो है जरूर मार्गदर्शन कराती रहेंगी, चिंता मत कीजिए, लेकिन आप उनके शिष्य बन जाइए। यानी कि navratri के नौवें दिन उनकी पूजा करने से लाभ ही लाभ है, आध्यात्मिक शोधन है, खोज है, आंतरिक संतुलन है और साथ-साथ व्यक्तिगत और पेशेवर जीवन के अंदर यदि कोई भी बाधाएं आती हैं तो वो सुलझ जाती हैं, उस पे आप जो है विजय प्राप्त कर पाते हैं। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आज के दिन पूजा जो है जरूर करनी चाहिए। देखिए, कुछ बातें जो हैं वो अनुष्ठान से संबंधित हैं कि क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। आइए मैं आपको बताता हूं। मैं Maa Siddhidatri कमल पर बैठी हुई हैं, दिव्य ऊर्जा का प्रसार कर रही हैं, उसकी आप कल्पना कर सकते हैं कि वो प्रसार कर रही हैं। और इस ध्यान के साथ आप जो हैं अपने चक्षुओं को बंद कीजिए और साथ-साथ आप इस मंत्र का जाप कीजिए, ओम देवी सिद्धिदात्रै नमः। इस मंत्र का जो है वो आप 108 बार जाप कीजिए। एक माला हुआ 108 बार, आप दो माला भी कर सकते हैं, तीन माला भी कर सकते हैं। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि जब आप ये कर रहे होंगे और जब कर चुके होंगे तो देखिएगा कि आपके अंदर कितनी आध्यात्मिक पॉजिटिविटी आ रही है, आपके अंदर कितनी आध्यात्मिक शक्ति आ रही है और आपको खुद लग रहा है कि आप जो हैं वो थोड़ा ज्ञान की तरफ जा रहे हैं। ये पूजा अनुष्ठान इस प्रकार से कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। ये जो अनुष्ठान है वो आपकी आध्यात्मिक सफलता का अनुष्ठान है। इसको करने से बहुत लाभ होता है। ध्यान लगाना भी जो है बहुत निहायती जरूरी है। ध्यान साथ-साथ लगाएंगे तो जीवन जो है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा कि जब आप अर्पण करें तो Maa Siddhidatri को बैगनी फूल कर सकते हैं, तिल कर सकते हैं और खीर का उपयोग तो मैंने आपको पहले बताया था। ये काम जो है वो करिएगा। तो यानी कि जब ये ध्यान लगाएं और अर्पण करने का समय आए तो इस प्रकार से जो है वो कीजिएगा। कुछ बातें आपको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए इस दिन, और वैसे तो कभी नहीं करनी चाहिए, लेकिन फिर भी इस दिन तो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि यदि आप आज नहीं करेंगे तो आप जो है आगे भी नहीं करेंगे। आपके शरीर को ये पता होता है कि क्या चीज आपके लिए अच्छी है और क्या चीज खराब, इतना आपको अनुभव हो जाता है। तो इसलिए जब आप पूजा कर रहे हो Maa Siddhidatri की और जब आप उनको खीर और फूलों को अर्पण कर रहे हो, भक्ति जब आप कर रहे हो, तो आपको सबसे पहले क्रोध और ईर्ष्या का त्याग करना है। और दूसरा, अपने शरीर को जो चीज पसंद नहीं है आंतरिक रूप से, खाने में, पहनने में, ओढ़ने में, उसका परित्याग कर दीजिए। सबसे बड़ी बात यह है कि मान लीजिए कि मैं जंक फूड खाता हूं, अच्छा लगता है, लेकिन मुझे पता चल जाता है कुछ समय के बाद कि ये मेरे लिए परेशानी का एक कारण है। तो यदि आज के दिन माँ के सामने मैं ये कहूं कि मैं जो हूं आज से जंक फूड नहीं खाऊंगा, तो वास्तव में मेरा जंक फूड खाना छूट जाएगा। अभ्यास कीजिएगा, लाभ मिलेगा आपको। आइए मैं आपको थोड़ा सा प्राचीन प्रथाएं बताता हूं कि पहले क्या होता था प्राचीन समय में। देखिए, जो ऋषि मुनि होते थे, जो भक्तजन होते थे, वो आत्म प्रभुत्व प्राप्त करने के लिए, Maa Siddhidatri के आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए ध्यान लगाया करते थे। जब ध्यान पूर्ण हो जाता था तो उनके भजनों से जाप करते थे। और जैसे मैंने पहले बताया कि तिल के बीज, देखिए जब आपको जो है आध्यात्मिक ज्ञान चाहिए तो आप सफेद तिल के जो है बीजों से पूजा करते हैं माँ की, और जब आपको किसी को बस में करना है तो काले तिल का उपयोग किया जाता है, खीर, कपूर का उपयोग किया जाता था। और ये वे विश्वास करते थे कि इसके अर्पण से दिव्य ऊर्जा और ज्ञान जो है वो सब आकर्षित होता। तो जब कभी कोई नई सिद्धि चाहिए होती थी तो ये वो दिन होता था जिस दिन जो है सारे ऋषि मुनि जो है वो पूजा इत्यादि करते थे। आपको भी करनी चाहिए। आइए अब आपको बताता हूं कि व्रत माँ के कैसे करने चाहिए। तो माँ का जो व्रत है वो सात्विक होना चाहिए। सात्विक से मेरा अभिप्राय ये है कि बहुत हल्का भोजन होना चाहिए, पका हुआ भोजन नहीं होना चाहिए, फल होने चाहिए, दूध होना चाहिए, हल्का भोजन होना चाहिए। शाम के वक्त आप तिल के बीज पे आधारित भोजन कर सकते हैं, तिल के लड्डू खा सकते हैं। यदि आपको दिव्य ज्ञान चाहिए, आप कुछ आध्यात्मिक काम करते हैं और इन सब चीजों को बढ़ाने की इच्छा है, तो आपको आगे भी अपने आहार में तिल के बीजों का उपयोग करना चाहिए। व्रत और ध्यान से आत्मशोधन होता है, आत्मशुद्धि होती है, आत्मनिरीक्षण होता है और एक आंतरिक बैलेंस बनाने की आप जो है कोशिश करते हैं अपने आप ही, और वो हो भी जाता है। ये वो दिन है जो ये सब चीजें आपको जो है वो मिलनी आरंभ हो जाए। तुलसी का पौधा आपने लगा लिया होगा, अगर आपने नहीं लगाया तो आज लगा लीजिएगा, और यदि आपने पहले लगा रखा है तो उसका पोषण कर दीजिएगा। काली तुलसी लगाने का बड़ा महत्व है आज के दिन। काली तुलसी का पौधा आप जो है वो गमले में लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि तुलसी के पौधे को लगा के छोड़ मत दीजिएगा, उसका पोषण कीजिएगा। इसमें देवी लक्ष्मी का निवास माना जाता है। आपके घर में तुलसी आएंगी तो आपको दिव्य आशीर्वाद मिलेगा, आध्यात्मिक ऊर्जा मिलेगी। ठीक है, ऐसा करने से Maa Siddhidatri स्वयं आपके घर में संतुलन और पॉजिटिविटी का पोषण करती है। घर में आध्यात्मिक वातावरण भी बना के रखिए। कैसे बनता है? सबसे बड़ी बात यह है कि चीखा चिल्ली बंद, जोर से बोलना बंद, किसी को अपशब्द कहना बंद, घर के अंदर बहुत टी, तेज टीवी चलाना बंद, झाड़ू बुराड़ू इत्यादि जो है वो खुले में नहीं होनी चाहिए, कहीं साइड में रखी होनी चाहिए, छुपा के रखनी चाहिए। घर के अंदर कपूर की सुगंध आनी चाहिए, तो थोड़ा सा कपूर का जो है वो जला के रखिएगा। अगरबत्ती, चंदन इत्यादि का इसका उपयोग कीजिएगा। घर के अंदर सुगंध का वातावरण होना चाहिए, जिसके साथ Maa Siddhidatri की जो दिव्य ऊर्जा है वो अलाइन करती है। मैंने आपको जो है वो आज थोड़ा सा ज्ञान देने की कोशिश की है, लेकिन मैंने इसको एक बैलेंस में भी रखा है ताकि आप इसको अपने घर में जो है वो करा सकें। नौ के नौ नवरात्रों पे मैंने आपको कुछ ना कुछ बताने की कोशिश की है और आपका बहुत बहुत आभार कि आप मेरे से जुड़े रहे, मेरे वीडियोस को आपने देखा, उनको लाइक भी किया, और मुझे खुशी इस बात की है कि आपने बहुत लोगों ने सब्सक्राइब भी किया। जिन लोगों ने नहीं किया, मैं आ, उनको फिर उनसे जो है वो एक रिक्वेस्ट करता हूं कि आप कर लीजिएगा। इस विषय में, इस वीडियो के विषय में आपका कोई भी प्रश्न हो तो आप जो है वो नीचे कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं उसका आपको उत्तर दूं। यदि आपको ये वीडियो उपयोगी लगी हो तो आप जो है लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो आप भूलेंगे ही नहीं। Maa Siddhidatri आपको ज्ञान दें, सफलता दें, आध्यात्मिक उपलब्धि दें, आपको आशीर्वाद दें पूर्ण। जय माता दी।